चंडीगढ़ पर अधिकार को लेकर हरियाणा और पंजाब में टकराव बढ़ता जा रहा है। प्रदेश के सीएम मनोहर लाल ने कैबिनेट बैठक बुलाकर 5 अप्रैल को विधानसभा का विशेष सत्र बुलाने का फैसला किया है। उसी दिन दोपहर बाद कैबिनेट बैठक रखी गई है। पहले यह बैठक 6 अप्रैल को तय थी। सूत्रों का कहना है कि सरकार विधानसभा में चंडीगढ़ के साथ साथ पंजाब के हिंदी भाषी 400 गाँव पर अधिकार के अलावा एसवाईएल के पानी और अलग हाईकोर्ट का प्रस्ताव भी ला सकती है। हालाँकि कौन कौन से प्रस्ताव लाए जाएँगे, इसका फैसला उसी दिन सुबह साढ़े नौ बजे होने वाली बिजनेस एडवाइजरी कमेटी की बैठक में तय होगा। आपको बता दें कि उन्नीस सौ छियासठ में हरियाणा के पंजाब से अलग होने के बाद से तीनों मुद्दों को लेकर दोनों प्रदेशों में विवाद है। अब टकराव की शुरुआत पंजाब की आप सरकार के एक अप्रैल को विधानसभा में प्रस्ताव पास करने से हुई, जिसमें केंद्र से चंडीगढ़ पूर्ण तौर पर पंजाब को देने के लिए कहा। अब हरियाणा सरकार ने भी विधानसभा से ही जवाब देने का फैसला किया है। वहीं विपक्ष भी सरकार के साथ खड़ा दिखाई दे रहा है। Bureau report, news broadcast.